आज मैं नई रेसिपी शेयर कर रही हूँ, तो वीडियो को बिना स्किप किए फ्रेंड्स अंत तक ज़रूर देखिएगा। आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल anshu ka pakwan में। तो आप सभी को अगर Meri recipe Pasand Aaye To subscribe ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली के साथ फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने पैन में डाल लिया था तेल, और तेल जब अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो मैंने यहाँ दो टमाटर और दो प्याज ले लिया है और इसे बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे हमें चारों साइड से घुमाते हुए इसको बस ये देखिए इस तरह से फ्राई कर लेना है। तो आज अलग तरीके से बनाएंगे ये रेसिपी, तो इन तक ज़रूर देखिएगा तभी पता चलेगा। देखिए ये फ्राई हो चुकी है, अब मैं इसे निकाल लूँगी एक प्लेट में और तेल को कर दी हूँ मैं साइड। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है आठ से दस काजू और इसे पानी में डालकर भिगो कर रख दिया है, तो जब तक ये फूल जाएंगे। तो चलिए यहाँ पे मैं देख लेती हूँ। और अब मैं यहाँ पे ले ली हूँ टमाटर, और टमाटर को इस तरह से उसके ऊपर के छिलके को हटा लेना है। तो जब आप फ्राई कर लेंगे तो टमाटर के छिलके ये अपने आप ही हटने लगते हैं। और अब इस तरह से हमें काट लेना है प्याज और टमाटर दोनों को, और इसे ठंडा होने के लिए हमें रख देना है। जब ये अच्छी तरह से ठंडा हो जाएगा तो इसका पेस्ट बनाएंगे। तो अब मैं यहाँ ले ली हूँ फिर से वो पैन, तो मैंने तेल को साइड कर दिया है। अब मैं इसमें डाल दूंगी एक कप मखाने। तो मैंने यहाँ पे मखाना ले लिया है और इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे हमें बिल्कुल क्रंची होने तक बस रोस्ट करना है। आपको यहाँ पे ऑयल का यूज़ करना नहीं है, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप इसमें ऑयल भी डालें, आप ऑयल को स्किप भी कर सकते हैं, ये इसे ड्राई रोस्ट भी आप कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से अब मैं ले ली हूँ मिक्सर जार में डाल लेना है हमें प्याज और टमाटर को। यहाँ पे मैंने थोड़े से लहसुन और अदरक भी ले लिए हैं और इसमें मैं ले लूँगी एक बड़े चम्मच घर का फ्रेश मलाई, और इसमें मलाई डालकर मैं इसका स्मूथ पेस्ट बनाऊंगी। आप चाहे तो यहाँ पानी भी ले सकते हैं। अब देखिए इस तरह से देखिए कितनी अच्छी तरह से ये स्मूथ पेस्ट बन करके तैयार हो चुकी है। अब मैं ले ली हूँ फिर से पैन। पैन को गर्म होने रख देना है, उसमें डाल देना है हमें घी या बटर। तो मैंने एक चम्मच घी ले लिया है, उसमें मैंने डाल दिया है दालचीनी, तेज़पत्ता, इलायची और अब डाल दूंगी लौंग। फ्लेम को बिल्कुल ही मीडियम टू लो रखें। इसमें डाल देना है हमें मसाले। मसाले डालकर मीडियम टू लो फ्लेम पे हमें तीन से चार मिनट इसे भून लेना है। मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है और इसे भून लिया है। देखिए अब मैं यहाँ पे ले ली हूँ काजू। काजू को मैंने पानी निकाल करके इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। बिल्कुल शाही अंदाज में आज हम बनाएंगे मखाने की शाही सब्जी। तो वीडियो को देखते रहिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी ये रेसिपी बन करके तैयार होती है। तो अब मैं यहाँ पे डाल दूँगी नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग दीजिएगा। हल्दी पाउडर ले लेना है थोड़ा सा, और अब मैं यहाँ पे ले ली हूँ रेड चिली पाउडर। और अब इस तरह से हमें मिक्स कर लेना है। देखिए मैं बिल्कुल ही कम मसाले के साथ ये सब्जी बना करके तैयार करूँगी। anshu ka pakwan में कसूरी मेथी कैसे ना हो। इस तरह से कसूरी मेथी मैंने एक चम्मच ले लिया है। इसे डालकर मीडियम टू लो फ्लेम पे हमें भून लेना है मसाले को। अब मैं यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा दूध डाल करके इसको अच्छे से भून लूँगी। आप दूध या पानी किसी भी चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मैं तो यही कहूँगी कि अगर शाही अंदाज में बना रहे हैं तो दूध का ही इस्तेमाल कीजिएगा। तो देखिए इस तरह से कितनी अच्छी तरह से मसाले का टेक्सचर हो चुका है, बिल्कुल ही भुन चुका है। ग्रेवी पतली या गाढ़ी आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा। और सबसे लास्ट में मैंने ले लिया है होममेड Garam Masala. अब मैं यहाँ पर डाल दूँगी मखाने। तो मखाने डाल करके हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद ये बिल्कुल ही बन करके तैयार हो जाएगी। दो से तीन मिनट मिक्स कर लीजिए और इसमें एक चम्मच डाल दीजिए घर की फ्रेश मलाई और गैस को कर देना है अब ऑफ। बन करके तैयार हो चुकी है हमारी शाही मखानी, एकदम टेस्टी, बिल्कुल शादियों में जैसे आप खाते हैं ना उस तरह की शाही अंदाज़ की ये स्वादिष्ट सब्जी। तो इस तरह से काजू को आप कट करके ही यहाँ पे डालिएगा। तो देखिए रोटी पराठे किसी भी चीज़ के साथ आप सर्व कीजिए। मैं आप सभी के साथ वही रेसिपी शेयर करूँगी जो मैं बनाती हूँ। तो आप सभी को कैसी लगती है मेरी रेसिपी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ, अपने फैमिली ग्रुप्स में, फ्रेंड्स के साथ, सभी के साथ शेयर कीजिएगा। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मैं आप सभी के साथ आसान आसान सी और नई रेसिपी शेयर करूँ। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks.